Hello my dear students, welcome to study coach. आज हम करने वाले हैं EXERCISE 7.6। एंड अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि रोज दोपहर तीन बजे यहाँ पर Study coach पर तुम्हें देखने को मिलेगा CLASS 6 का math का पूरा पूरा कोर्स। सो, जल्दी से आज का टॉपिक शुरू करते हैं। सो, देखो बच्चों, एक छोटा सा इन्फो और नोट्स। सो सी, यहाँ पर जो दिया गया है हम लोग का fraction one by four, one by two, यहाँ पर क्या है जो fraction है। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो क्या है ये होल का लेके चलो, ये जो डोनट है ये पूरा एक होल है, तो इसे माना जाता है वन। अगर उसका हम डोनट का अगर हम फोर पार्ट किए, ओके फोर पार्ट्स किए, तो ये जो एक पार्ट है, टोटल कितना पार्ट्स किए हम फोर, उसमें से अगर एक पार्ट अगर हम लिए तो इसे कहा जाएगा one by four. Okay dear students, and अगर एक डोनट का हम दो पार्ट में डिवाइड किए, देखो हम बीच से डिवाइड कर दिए दो पार्ट में, तो फिर इसे क्या कहा जाएगा वन बाय टू, क्योंकि टोटल कितने पार्ट्स थे टू पार्ट्स, तो एक पार्ट अगर हम एज्यूम करके ले रहे हैं तो फिर ये क्या हो जाएगा one by two. I hope you got it dear students. Next हम बढ़ते हैं EXERCISE 7.6 हमारे टॉपिक के तरफ। EXERCISE 7.5 तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं लास्ट वीडियो में, अगर अभी तक नहीं देखे हो तो ऊपर आई बटन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन दिया गया है CLASS 6 math का, वहां पर जाके चेकआउट कर सकते हो। एंड फिर भी अगर कहीं पर डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन पर बता सकते हो। सो, जल्दी से शुरू करते हैं आज का। तो देखो क्या दिया गया है, फर्स्ट वन का ए, देखो बहुत ईजी है बच्चों, two by three plus one by seven. Okay, so सबसे पहले हमें क्या करना है, ये दोनों का हमें एलसीएम निकाल लेना है, सेवन और थ्री का। तो सेवन और थ्री, जैसे कि हमें ये पता है कि ये प्राइम नंबर है, तो इसे थ्री वन जा थ्री ही करना है, सेवन रह गया तो उसे एज इट इज लिख लेना है, सेवन वन जा सेवन। फिर ये जो साइड में रह गया इसे हमें क्या कर लेना है, मल्टीप्लाई। सो सेवन इंटू थ्री, सेवन थ्री जा कितना, ट्वेंटी वन, सो हम लिख लिए ट्वेंटी वन। फर्दर नेक्स्ट देखो हम यहाँ पर लिख लिए ट्वेंटी वन, नेक्स्ट क्या करना है, ट्वेंटी वन लिख लिए। अभी ये जो ऊपर का है न्यूमरेटर उसे एज इट इज हम लिख लेंगे, टू का टू, थ्री कितना जा ट्वेंटी वन, ये हमें लिखना है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, प्लस का प्लस दिए, न्यूमरेटर में जो है उसे हम एज इट इज लिखेंगे। सेवन कितना जा ट्वेंटी वन, डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई करना है, सेवन कितना जा ट्वेंटी वन, थ्री जा, तो इसे मल्टीप्लाई करके हम लिख लेंगे। नेक्स्ट टू सेवन जा कितना फोर्टीन, प्लस वन थ्री ज़ा three by twenty one. So fourteen plus three कितना हो जाएगा, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, तो इसका वैल्यू होगा seventeen by twenty one. I hope you got it dear students. Next B, देखो क्या बोला गया है, three by ten plus seven by fifteen. Ten and fifteen का हम एलसीएम निकाल लेंगे। सो ये किससे कटेगा, फाइव से कटेगा। फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। फर्दर ये टू और थ्री को अगर हम डिवाइड करेंगे तो फिर से वही टू वन जा टू, थ्री तो टू का टेबल में नहीं है, थ्री वन जा थ्री। तो ये जो साइड में जितना है इसे हम कर देंगे मल्टीप्लाई फाइव इंटू टू इंटू थ्री। सो कितना हुआ, फाइव टू जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी। तो आ गया थर्टी। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं थर्टी। सो न्यूमरेटर को एज इट इज लिख लेना है। टेन कितना जा, टेन थ्री जा थर्टी, प्लस न्यूमरेटर को फिर से एज इट इज लिख लेंगे, फिफ्टीन टू जा थर्टी। सो थ्री थ्री जा कितना लिख लेंगे नाइन, सेवन टू जा कितना that is fourteen, nine by fourteen by thirty. Fourteen plus nine कितना हो जाएगा, हमें नेक्स्ट फर्दर ऐड कर लेना है, fourteen six twenty twenty three. Okay, so twenty three by thirty. Okay, I hope you got it dear students. अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। रोज दोपहर तीन बजे तुम्हें यहाँ पर math का क्लासेस देखने को मिलेगा। एंड अगर कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन पर बता सकते हो। Next, four by nine plus two by seven, ये दोनों का फिर से हमें एलसीएम निकालना है, नाइन एंड सेवन का। तो इसे सेवन वन जो सेवन में लिख लिया, नाइन है तो इसे थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, तो फिर से इसे मल्टीप्लाई कर देना है किसे, seven three and three. Okay, so seven three ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन इंटू थ्री कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, that is sixty three. Okay, so अभी इसे सॉल्व आउट कर लेंगे, सिक्सटी थ्री न्यूमरेटर का एज इट इज लिख लेंगे, नाइन कितना जा सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन जा, ओके, प्लस टू का टू न्यूमरेटर, सेवन कितना नाइन जा सिक्सटी थ्री, फोर सेवन जा कितना ट्वेंटी एट प्लस नाइन टू जा कितना एटीन, सिक्सटी थ्री, ऐड कर देंगे, that is forty six by sixty three. Okay dear students, so next number की तरफ हम बढ़ते हैं, दैट इज डी।
देखो डी में क्या बताया गया है कि five by seven plus one by three, five by seven plus one by three. फिर से सेवन और थ्री का अगर हम एलसीएम निकालेंगे, सेवन वन जा सेवन, थ्री का थ्री, थ्री वन जा थ्री, मल्टीप्लाई कर देंगे seven into three that is twenty one. Got it dear students? तो फर्दर इसे हम करेंगे ट्वेंटी वन, फाइव सेवन थ्री जा प्लस वन इंटू थ्री सेवन जा। ओके, नेक्स्ट फाइव थ्री जा fifteen plus seven by twenty one. Fifteen plus seven करेंगे तो ट्वेंटी टू बाय कितना है twenty one, twenty two by twenty one, this is our answer. Next number E. I hope you got it dear students. अगर कहीं पर भी समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर कहीं पर भी कुछ भी डाउट्स है तो मुझे श्योर बताओ and don't forget to subscribe our channel. So next five and six, ये दोनों का एलसीएम निकालेंगे, फाइव वन जा फाइव सिक्स, सो ये सिक्स टू थ्री जा थ्री वन जा निकाल दिए, मल्टीप्लाई कर देंगे five into two into three, five into two into three, five to जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी, तो यहाँ पर हम डाल देते हैं थर्टी, टू का टू न्यूमरेटर आज इट इज रखेंगे, फाइव कितना सिक्स जा प्लस वन इंटू सिक्स फाइव जा, सिक्स टू जा ट्वेल्व प्लस फाइव वन जा five by thirty, twelve plus five करने से कितना होगा seventeen, seventeen by thirty. I hope you got it dear students. अगर कहीं पर भी डाउट है मुझे पूछ सकते हो। नेक्स्ट एफ, देखो ये क्या बोला गया है, four by five plus two by three. Okay, so five and three का एलसीएम निकाल लेंगे, फाइव वन जा फाइव, थ्री, थ्री वन जा थ्री, फाइव थ्री जा कितना fifteen, so fifteen four into five कितना जा थ्री जा, प्लस टू इंटू थ्री कितना जा फाइव जा। ओके, सो फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस फाइव टू जा टेन बाय कितना हो गया फिफ्टीन, ट्वेल्व प्लस टेन करने से कितना हो जाएगा that is twenty two by fifteen. I hope you got it dear students, this is the answer. Next जी, इतना तो हम कर लिया अभी तक एडिशन, अभी हम करेंगे सब्सट्रैक्शन। देखो वही सेम चीज है, three by four minus one by three, four and three का हम क्या कर देंगे ना, टू टू ज़ा फोर थ्री, फिर से ये और नहीं कटेगा, वही सेम नंबर से कटेगा तो इतना ही रख लेते हैं एंड मल्टीप्लाई कर देंगे two into two into three, so two two जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये हो गया, नीचे लिख देंगे ट्वेल्व, न्यूमरेटर का आज इट इज लिख लेंगे। नेक्स्ट फोर कितना आ जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा, ओके फोर थ्री जा ट्वेल्व, माइनस का माइनस सिंबल देंगे, वन का one numerator as it is लिखेंगे।
एंड थ्री, थ्री कितना जा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन प्लस फोर वन जा four by twelve, nine plus four कितना, दैट इज आवर कितना thirteen, thirteen by twelve, this is our answer. Okay dear students, next H क्या बोला है, five by six minus one by three, इसका एलसीएम निकालेंगे, सिक्स और थ्री का, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा टू, थ्री इंटू टू कर देंगे तो कितना आ गया, दैट इज सिक्स, सिक्स आ गया, फाइव का फाइव, सिक्स वन जा six minus one into three two जा सिक्स, फाइव वन जा फाइव इंटू वन टू जा टू बाई सिक्स, फाइव से टू गया तो कितना थ्री, थ्री बाई सिक्स। या फर्दर इसे काट सकते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा six, one by two is the answer. या तो बुक में देख लो थ्री बाई सिक्स अगर है तो फर्दर तुम्हें और काटने का जरूरत नहीं है, और अगर वन बाई टू है उसका मतलब क्या है, सेम नंबर से हमें न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को क्या कर देना है, स्प्लिट कर देना है। नेक्स्ट जी एच आई, ये वाला देखो क्या है, तीन तीन है एक साथ, तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना कि तीन है तो इसे कैसे करें बोल के, बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। देखो पूरा इजी तरीके से बताऊंगा, two by three plus three by four plus one by two, इसको एक साथ हम एलसीएम में सॉल्व आउट कर देंगे, थ्री फोर एंड टू, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, थ्री का थ्री, इतना रह गया, two into three into two, two three जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ये हम लिख लिए ट्वेल्व, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे ट्वेल्व, न्यूमरेटर कितना है टू, थ्री कितना जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, प्लस थ्री का थ्री, फोर कितना जा थ्री जा ट्वेल्व, प्लस वन इंटू टू कितना जा सिक्स जा। अभी फर्दर जितना भी आया सभी को मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं, टू फोर जा एट प्लस थ्री थ्री जा नाइन प्लस सिक्स वन जा सिक्स बाई ट्वेल्व, एडअप कर देंगे सभी को, eight plus nine that is seventeen, seventeen plus six कितना twenty three by twelve. This is our answer. I hope you got it. अगर कहीं पर डाउट है बच्चों तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। नेक्स्ट जे, देखो ये भी वही सेम पैटर्न में दिया गया है जे का, कि one by two plus one by three plus one by six. So two three six का पहले हम निकाल देंगे एलसीएम, टू वन जा टू, थ्री का थ्री, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, तो बचा कितना टू इंटू थ्री करने से दैट इज सिक्स। सो यहाँ पर डाल दिए हम सिक्स, वन इंटू टू थ्री जा प्लस वन इंटू थ्री कितना जा सिक्स, थ्री टू जा six plus one into six one जा सिक्स। नेक्स्ट वन थ्री जा थ्री प्लस वन टू जा टू प्लस वन वन जा one by six. Three plus three कितना six, three plus two five plus one six, तो ये सिक्स सिक्स कटा दोनों, सिक्स का टेबल से कटेगा, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, तो आंसर कितना आया वन। नेक्स्ट के, के का देखो क्या बोला गया है, one whole one by three plus three whole two by three. तो इसे सॉल्व आउट कैसे करोगे, देखो ना ये वन होल वन बाई थ्री है तो थ्री वन जा इसे इतना मल्टीप्लाई, जितना वैल्यू आएगा उसे कर देंगे ऐड। थ्री वन जा थ्री प्लस वन कितना four, so it is four by three plus वही सेम पैटर्न में थ्री थ्री जा कितना नाइन प्लस टू कितना टेन इलेवन, इलेवन बाय थ्री, तो थ्री का थ्री हो गया। अगर डिनोमिनेटर सेम है तो मैं क्या बोला था, न्यूमरेटर को ऐड कर देंगे एज इट इज। एंड ये वाला चीज मैं लास्ट वीडियोस में भी बताया था, अगर अभी तक लास्ट वीडियोस नहीं देखे हो ऊपर आई बटन पे चेक कर लो, अदरवाइज नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लास सिक्स का अभी तक का पूरा पूरा वीडियोस अपलोड किया गया है, जाके देख सकते हो। सो इलेवन प्लस फोर कितना फिफ्टीन बाय थ्री, इसे फर्दर हम कट कर सकते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो आंसर क्या आएगा फाइव। ओके डियर स्टूडेंट्स, और अगर फाइव नहीं है बुक में आंसर देख लेना, फिफ्टीन बाई थ्री है तो उतना ही रख लेना, कट मत करना। के के बाद एल, ये भी वही पैटर्न में दिया गया है, four two by three plus three one by four, तो थ्री फोर ज़ा, तो इसे मैं क्या बताया था, फोर टू बाई थ्री अगर है यहाँ से थ्री फोर ज़ा मल्टीप्लाई, जितना वैल्यू आएगा यहाँ पर करेंगे प्लस, एंड नीचे का एज इट इज लिख लेंगे। ओके, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू कितना fourteen, fourteen by three plus twelve plus one thirteen by four. So three and four का अगर एलसीएम निकालेंगे कितना आएगा, थ्री वन जा थ्री, ये फोर रह गया, ये टू से करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स, इसे मल्टीप्लाई अगर कर देंगे तो कितना आएगा, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ये आ गया ट्वेल्व। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं ट्वेल्व। सो फिर फोर्टीन का फोर्टीन, थ्री कितना जा थ्री फोर जा ट्वेल्व प्लस थर्टीन का थर्टीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व। नेक्स्ट इसे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। सो fifty six plus thirty nine, thirty nine by twelve. So इसे हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, एल नंबर का हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा हम लोगों का five and five six seven eight one nine, ninety five by twelve. This will be your answer. Okay, next M, M का क्या बोला गया है, sixteen by five minus seven by five. तो फाइव फाइव कॉमन में है तो फाइव लिख लिए, सिक्सटीन से हम क्या कर देंगे, सेवन माइनस कर देंगे। ओके, सो कितना आएगा, that will be our nine, nine by five. Okay dear students, next four by three minus one by two. तो थ्री एंड टू का अगर हम निकालेंगे, टू वन जा टू, थ्री का थ्री, थ्री वन जा थ्री, तो कितना आ गया, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री जा that is six. So six four into three two जा माइनस वन इंटू टू थ्री जा, फोर टू जा एट माइनस थ्री वन जा थ्री बाई सिक्स, एट से थ्री गया तो कितना five, five by six. This will be your answer. Okay, so number one successfully completed. Next number two. See dear students, Sarita bought two by five meter of ribbon and Lalita three by four meter of ribbon. Okay, next क्या बोला गया यहाँ पर कि what is the total length of ribbon they bought. तो दोनों मिलके टोटल लेंथ हमें पूछा है। तो सरिता बॉट कितना, two by five metre of ribbon, Lalita कितना लाई थी, three by four metre of ribbon. So two by five plus three by four, five and four का हम निकाल लेंगे एलसीएम। सो फाइव वन जब फाइव, फोर तो टू टू जब फोर, टू वन जब टू, तो कितना आया इसका, फाइव टू जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव टू जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी। सो यहाँ पर हम लिख लिए ट्वेंटी, टू का टू, फाइव कितना जा फोर जा, थ्री इंटू फोर कितना जा फोर फाइव जा। सो फोर टू जा एट प्लस थ्री फाइव जा फिफ्टीन बाय ट्वेंटी। फर्दर ऐड कर देंगे fifteen plus eight, okay, so that is twenty three by twenty. This is the answer. I hope you got it dear students. Next number three हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। सो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट।